अगर आप online saving account open करना चाहते हैं तो UG1 small finance bank भी best choice हो सकता है जिसमें आप digital saving account online open कर सकते हैं तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि अगर आप UG1 small finance bank में account open करते हैं digital saving account open करते हैं तो उसमें आपको क्या-क्या benefit मिलेगा debit card का क्या charges रहेगा और भी बाकी के सारे charges इस वीडियो में discover करेंगे तो सबसे पहले इसके लिए आपको यहाँ पे saving account का option पे click करेंगे यहाँ पे आपको आपको आप देखेंगे तो saving account के section में digital saving का option आपको दिखाई देगा यहाँ पे कई तरह के saving account का type है maximum saving account, privilege saving account, classic saving account, गरीमा saving account, regular saving account, senior citizen saving account, minor saving account इस तरह के कई तरह के saving account का type है online account आपन करना है तो digital saving account पे आप click करेंगे इसमें आपको वीडियो के वैसी का facility मिलता है ब्रांच जाने की कोई भी ज़रुरत नहीं है अच्छी बात यह है कि digital saving account, zero balance account है इसमें आपको एक भी पैसे अपने account में रखने की ज़रुरत नहीं है यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो सबसे पहले बात करते eligibility criteria की कौन-कौन इस account को open कर सकता है तो उसके लिए सबसे पहले आपका 18 plus age होना चाहिए account open करने के लिए document की बात करें तो आपका अधार card pen card होना चाहिए जिसपे एक OTP send किया जाएगा तो mobile number registered होना must है अब यहाँ पे features की बात करते हैं कि इस digital saving account में हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा तो सबसे पहले आप यहाँ पे instant अपना एक account number open कर पाएंगे मतलब saving account तुरंती open हो जाएगा free debit card आपको मिलता है एक साल के लिए debit card का क्या charges होगा वो मैं आपको आगे बताऊँगा free SMS alert का facility मिलता है your registered mobile number पे जो कि SMS alert का भी कुछने कुछ चार्ज होता है 15 रुपए से लेके 25 रुपए के बीश में जो कि इस bank आपको ये bank आपको free of cost प्रवाइड कर रहा है 5 free transactions आपको मिलते हैं बोथ bank के ATM से अगर आप जीवन small finance bank के ATM से transaction करते हैं तो 5 free transaction आप कर पाएंगे और other bank के ATM से अगर आप cash withdraw करते हैं ATM के थुरू तो उसमें भी आपको 5 free transactions मिलते हैं अगर आप इससे beyond इससे ज़्यादा transaction करते हैं तो इसके उपर charges होते हैं और वो charges applicable होंगे डारेक्टली आप यहाँ पर बात कर सकते हैं customer care executive से वो भी कई तरह के language support होते हैं यहाँ पर numbers भी दिया हुआ है अच्छी बात यहीं कि उजीवन small finance bank में 26 state में इनका जो है branch है जिसमें से 752 branch है जिसमें आप कोई भी branch में जाकर problem होता है तो उसका solutions आप ले सकते हैं अगर आप इस digital account को open करते हैं तो अच्छी बात यहीं कि इसमें आपको सारे तरह के bills payment करने के लिए UPI recharge यह सारा कुछ मिलता है no regional language में भी available है अब बात करते हैं यहाँ पर debit card और charges को लेके तो सबसे वहले fees and charges के section पर जाएंगे और यहाँ पर अभी मैं आपको थोड़ा सा latest वाला दिखाना पसंद करूँगा जो की latest में अपडेट होगा 1 July 2024 तो अभी देखेंगे तो 1 July 2024 को काफी सारे जो चार्जे से उसको अपडेट किये जा रहे हैं तो approximately आज जो मेरे वीडियो सूट कर रहा हूं तो आज डेट है 15 June तो definitely अगर आप वीडियो यह जुलाई में देख रहे हैं तो अपडेटेड अलरी हो चुका होगा तो charges की बात करते हैं यहां पर charges का page को इस तरीके से दिखता है जहां पर सबसे पहला जो charges है वो है monthly average balance अब charges में भी यहां पर दो-तिन तरीके से है जो मैं थोड़ा से यहां पर जूम करके आपको समझाना चाहता हूं यहां पर लिखा हुआ average monthly balance requirement उपर यहां पर लिखा हुआ है BSBDA account मतलब यह उपर जो यहां पर saving account लिखा हुआ यहां पर mark करके यह saving account है यह saving account है जैसे कि regular saving account, minor saving account, senior station account और यहां पर है digital saving account तो हम जो open कर रहे हैं digital saving account तो हमारा जो भी charges वगएरा होगा वो इस box में होगा last वाले box में तो कोई भी आपको monthly balance यहां पर requirement नहीं है अपने account में अब यहां पर जो non maintenance charges होता है अब देखिए यहां पर जाहिर सी बात है जब कोई भी पैसा account में maintain ही नहीं करना है तो उसके लिए कोई भी non maintenance charges भी नहीं होगा तो यहां पर लिखा हुआ NA तो मतलब कि यहां पर इसका भी charges निल है अब नीचे मैं आपको थोड़ा सा scroll करता हूँ और यहां पर debit card के उपर बात करते हैं तो यहां पर देखिया अब इसमें से मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ अगर आप digital saving account के अलावा regular saving account open करते हैं उसमें देखिये maintenance balance 1000 है और यहां पर जो non maintenance charges है वो भी यहां पर दिया गया है बर digital saving account में सब कुछ यहां पर 0 है यहां पर बात करें तो primary debit card type जो debit card आपको मिलता है वो हम यह वाला account open कर रहे हैं last वाला digital saving account तो इसमें आपको यहां पर रुपए classic debit card दिया जाएगा अब रुपए classic debit card का जो expense fees है वो यहां पर first year यहां पर expense fees यहां पर कुछ भी नहीं है जो कि यहां पर लिखा वो debit card expense fee first year मतलब कि जो जैसे debit card अपला होता उसका कोई भी charges आपसे नहीं लिया जाएगा दूसरा debit card AMC मतलब annual maintenance charges यह जो applicable होगा charges वो second year से applicable होगा 125 रुपए plus में 18% GST आपके bank account से automatically deduct हो जाएगा लेकिन यह कब होगा यह second year से होगा first year में आपसे कोई भी charges नहीं लिया जाएगा अगर आप joint debit card लेते हैं तो उसका भी कुछ यहाँ पर charges increase है थोड़ा बहुत extra charges आपको देने पढ़ सकते हैं जैसे कि अगर यहाँ पर देखेंगे तो joint debit card में भी आपको रुपए classic debit card मिलेगा और इसका जो issuance fee से वो 1.500 रुपए है और जो यहाँ पर आप देखेंगे second year से AMC मतलए इन्वल मेंट रुपए चार्जे सेम ही है 125 रुपए प्लस में 18% GST बाकि डेमेज होता है reuseu करवाते हैं तो उसके लिए charges यहाँ पर 1.500 रुपए रखा गया है अगर आप दुवारा debit card अपलाई करते हैं तो उसके लिए आपको 150 रुपए देने पड़ेंगे transactions के बारे में हमने अल्रड़ी बात कर लिया है कि कितना transactions आपको मिलेगा यहाँ पर लिखा हुआ 5 free transactions यहाँ पर आप देख सकते हैं last वाला में जैसे कि मैंने आपको बताया था यह जो section से वो है digital saving account का तो यहाँ पर 5 दिया गया है यहाँ पर भी 5 दिया गया है तो आप चाहें तो usual small finance bank के ATM से transaction करेंगे तो 5 transaction other ATM से भी करेंगे तो भी 5 transaction इसके उपर मैंने अल्रड़ी पहले यह आपको starting में ही बता दिया है बाकि आप उससे beyond यहाँ पर transaction करते हैं तो definitely आपको charges देने पड़ेंगे और वो charges यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर कुछ और charges की बात करते हैं जो कि important होता है I think तो यहाँ पर सबसे पहले cash deposit charges की बात करते है add branch digital saving account में देखी जितना भी आपको cash deposit करना है यहाँ पर लिमिट नहीं है नहीं यहाँ पर कोई भी charges है debit card limit की बात करें तो daily limit यहाँ पर कितना है तो हम यहाँ पर digital saving account में देखेंगे यहाँ पर पचीस अजार रुपया daily transaction कर सकते हैं जो आपको मिलेगा digital saving account में जो debit card मिलेगा उसमें और e-commerce या फिर post point of sale मतलब आप shopping वगरा करते हैं वहाँ पर payment करते हैं तो आपको 50,000 रुपय का daily transaction limit आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर यह सारी चीज़ें आपको services देखने को मिलेगा पीन generation की बात करें तो green pin almost free रहता है जब आपके पास first time debit card जब generate करना होता है वह free रहता है लेकिन जब second pin जल लेकिन जब अगर आप second pin generate करोगे या फिर अगर आप pin को भूल जाते हैं तो अगर आप ATM machine में करते तो उसके लिए चार्जिबल होगा बड़ उसका यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं है चेक बुक की बात करते हैं दोस्तों तो यहां पर चेक बुक में क्या है कि आप देखेंगे चेक बुक फीस यहां पर है और डिजिटल सेमिकान में 25 लिप्स का चेक बुक सिर्फ सिफ आपको 75 रुपीस में मिलेगा हां चेक बुक बिलकुल भी फ्री नहीं है चेक बुक अगर आपको चाहिए तो आपको चार्जिबल देने पड़ेंगे और कितने चार्जिबल है 75 रुपीस 25 च करेंगे तो इन फीचर अगर आप ब्रांच से भी बता रहा हूं यह सब एक जुलाई से अप्लीकेबल होने हैं तो एक जुलाई के पहले अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं और यह हो सकता है कुछ चेंजे सो बट एक जुलाई के बाद यह अप्लीकेबल हो जाएगा य कोई भी यहां पर चार्जस नहीं है बाकि और भी कई तरह के यहां पर फीस एंड चार्जस होते हैं जो कि उतने काम के नहीं होता है नहीं लोग उसे जनरल पब्लिक उसको यूज करती है जैसे कि डीडी आशिकल बहुत कम हो गया दिमांड राफ यूज होता हुआ देखने को मिल जाता है तो उमीद है कि आपको सारी चीजह मैंने आपको बता दिया इस उजीवन स्मॉल फानेंस बैंक का डिजिटल से भी अकाउंट के बारे में तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर कुछ छोट गया होगा या फिर आपको कुछ इंफोमेंट क कमी लगी होगी तो प्लीज मुझे नीचे कॉमेंट करके बताईएगा मैं कोशिस करूँगा आगे और भी इंफोमेशन अगर कुछ बच गया तो वो भी नीचे बताईएगा मैं कोशिस करूँगा कि आपको कमेंट में भी जवाब देदू और अगली बार जब भी मैं कोई भी information की कमी ना तूटे तो मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए दिल से घन्यवाद